हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा 10 के रसायनिक विज्ञान के ऐसे महत्वपूर्ण चैप्टर को देखेंगे जहां से आपके हर साल बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न बनते हैं। फ्रेंड्स, आज हम रसायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण और दूसरा चैप्टर अम्ल क्षार एवं लवण के उन महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे जो आपके पिछले साल के पेपर 2023, 2022, 2020, 2018 और 2019 में ये सभी प्रश्न कई बार रिपीट हो चुके हैं। फ्रेंड्स, आपके 2024 में होने वाले बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए ये सभी प्रश्न बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। आपका पहला चैप्टर है जिससे आपके महत्वपूर्ण प्रश्न को आपको बताने वाले हैं। देखिए, चैप्टर का नाम है रसायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण। इसके महत्वपूर्ण प्रश्न को देखेंगे और इसका आंसर भी साथ में आपको बताएंगे। फ्रेंड्स, यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स, ये आपके सामने पहला नंबर का सवाल है जो आपके 2023 के बोर्ड के एग्जाम में ये प्रश्न बहुविकल्पी में आ चुका है। ठीक है, देखिए प्रश्न क्या है आपका कि लेड नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र क्या है जो आपके 2023 के बोर्ड के एग्जाम में आ चुका है। तो फ्रेंड्स, आप इसको याद रखिएगा कि लेड नाइट्रेट का जो फार्मूला होता है P B N O three twice होता है। क्या होता है, इसको आप पढ़ते हैं P B N O three twice पढ़ते हैं। तो यानी लेड नाइट्रेट का सूत्र क्या हुआ, P B N O three. तो इसका सही जवाब ये होगा। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स, आपका जो दूसरा दूसरा नंबर का सवाल आया था बोर्ड के एग्जाम में कि कार्बन को वायु में जलाने पर कार्बन डाइऑक्साइड का बनना किस अभिक्रिया का उदाहरण है। फ्रेंड्स देखिए, इसको समझिए, आपको बताते हैं। यहाँ पे दिया है कार्बन, ये कह रहा है कि कार्बन को किसके साथ, वायु के साथ, मतलब ऑक्सीजन के साथ यदि जलाया जा रहा है तो आपको क्या बन रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड यानी सी ओ टू बन रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो होता है किस, जैसे देखिए अब दो तत्व है आपस में मिलकर आपस में एक यौगिक बना ले रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे कौन सा अभिक्रिया यह होगा आपका, तो ये अभिक्रिया होता है संयोजन अभिक्रिया। कौन सा अभिक्रिया होगा फ्रेंड्स, संयोजन अभिक्रिया होगा, जो आपके 2023 के पेपर में यह भी प्रश्न आ चुका है। ठीक है, तो इस प्रश्न को आप याद रखिएगा। चलिए फ्रेंड्स, अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, तीसरा नंबर का, कि जिंक चूर्ण पर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल की अभिक्रिया से कौन सी गैस निकलती है। देखिए फ्रेंड्स, ये आपके बोर्ड के एग्जाम 2023 में आ चुका है। इसका आंसर है आपका हाइड्रोजन। देखिए फ्रेंड्स, इसको आप कैसे देखिए, यहाँ पर क्या है, जिंक है यानी कि जेड है, ठीक है, और तनु सल्फ्यूरिक अम्ल यानी तनु सल्फ्यूरिक अम्ल का फार्मूला होता है H two S O four. जब ये आपस में क्रिया करेंगे फ्रेंड्स तो देखिए क्या बनता है, जेड एन जो होता है एस ओ फोर के साथ आ जाता है, Z N S O four और प्लस जो हाइड्रोजन होता है बाहर आ जाता है एच टू। ये गैस के रूप में क्या होता है फ्रेंड्स, बाहर निकल जाता है। तो यहाँ पे कौन सी गैस निकलती है फ्रेंड्स, हाइड्रोजन। तो इसका सही जवाब क्या होगा, एच टू होगा, ठीक है, हाइड्रोजन होगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है फ्रेंड्स, देखिए आपको वही समीकरण दिया है कि जेड एन जो है plus H two S O four के साथ यदि क्रिया किया है तो आपको बनता है Z N S O four plus H two. ये पूछ रहे हैं किस प्रकार की अभिक्रिया है, ये भी 2023 के पेपर में आ चुका है। यहाँ पे ध्यान दीजिए फ्रेंड्स कि जो जिंक है ना, जिंक क्या करता है, हाइड्रोजन को विस्थापित कर उसका स्थान ग्रहण कर लेता है। तो ये बनता है जेड एन जो होता है एस ओ फोर के साथ आ जाता है, तो Z N S O four होता है। हाइड्रोजन को क्या किया, इसके स्थान से हटा दिया है यानी विस्थापित किया है। ये कौन सा अभिक्रिया हो जाएगी, विस्थापन अभिक्रिया होगा। तो इसका सही जवाब कौन सा होगा, विस्थापन अभिक्रिया। आपके सामने पांचवा नंबर का सवाल फ्रेंड्स है कि कौन सी गैस को ताजे तेल के नमूने के लंबे समय तक परीक्षण के लिए उपयोग किया जा सकता है, जो ये किस सन में आ चुका है, 2018 के प्रश्न पेपर में आ चुका है कि कौन सी गैस को ताजे तेल के नमूने के लंबे समय तक परीक्षण किया जाता है, तो उसमें किस गैस का परीक्षण किया जाता है, तो हीलियम और नाइट्रोजन को इसको याद रखिएगा, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपका अगला नंबर का सवाल है फ्रेंड्स छठवां नंबर का, देखिए क्या है कि मैग्नीशियम धातु का वायु का जलना किस प्रकार का परिवर्तन है। तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा, जैसे मैग्नीशियम धातु या इसके अलावा देता है दही, दूध का दही जमना, फिर या किसी पदार्थ का जलना, वो किस प्रकार की अभिक्रिया के अंतर्गत आता है, तो रासायनिक परिवर्तन के अंतर्गत आता है। किस प्रकार का परिवर्तन होता है फ्रेंड्स, रासायनिक परिवर्तन। आपका सातवां नंबर का सवाल है फ्रेंड्स कि कार्बन मोनोऑक्साइड की क्लोरीन के साथ अभिक्रिया द्वारा कार्बोनिल क्लोराइड का बनना किस प्रकार की अभिक्रिया है। देखिए फ्रेंड्स इसको पहले देखते हैं। देखिए यहाँ क्या लिखा है, कार्बन मोनोऑक्साइड। तो कार्बन मोनोऑक्साइड का देखें तो सी ओ को कार्बन मोनोऑक्साइड कहते हैं। ये क्लोरीन के साथ यानी सी एल टू के साथ जब क्रिया करता है तो क्या बनता है, सी ओ सी एल टू बन जाता है, जिसे हम कार्बोनिल क्लोराइड कहते हैं। क्या कहते हैं, कार्बोनिल क्लोराइड कहते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ये क्या है, दो आपस में मिलकर एक बना ले रहा है यौगिक ना, ये कौन सा अभिक्रिया होगा, संयोजन अभिक्रिया। ये सभी आपको पढ़ा चुके हैं फ्रेंड्स, यदि आप पढ़े होंगे तो जानते होंगे, ठीक है। ये 2019 के पेपर में फ्रेंड्स ये प्रश्न आ चुका है। अब चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपका सामने अगला नंबर का आठवां नंबर का सवाल है। यहाँ पे N two plus O two जब आपस में क्रिया करके, यहाँ डेल का मतलब होता है फ्रेंड्स कि उष्मा इसको दिया जा रहा है, तो ये क्या हो रहा है, टू एन ओ कौन से अभिक्रिया आता है। तो फ्रेंड्स देखिए ये अभिक्रिया आपको लिखवाए थे और उस समय बताए भी थे कि जब ये दोनों आपस में क्रिया करते हैं तो इसमें ये क्रिया जब करते हैं तो उसमें उष्मा की आवश्यकता पड़ती है, तो उसे कौन सी अभिक्रिया कहते हैं, तो उष्मा शोषी अभिक्रिया कहते हैं। जब उष्मा की आवश्यकता पड़ती है अभिक्रिया में तो उसे उष्मा शोषी अभिक्रिया कहते हैं। यह आपके 2019 के पेपर में यह सवाल आ चुका है, ठीक है फ्रेंड्स। अब फ्रेंड्स चलिए अगले नंबर नौवां नंबर का सवाल यहाँ पे देखते हैं कि F E O three plus two L O two O three आपका समीकरण बना कि A L two O three बन रहा है, टू एफ ई बाहर निकल जा रहा है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या हो रहा है, कि यहाँ एल्युमिनियम जो है यहाँ से एफ ई को क्या कर रहा है, विस्थापित कर रहा है, इसलिए एफ ई मतलब आयरन आपका अलग हो जा रहा है। तो इस प्रकार से यहाँ A L two O three बन जा रहा है। क्या बन रहा है फ्रेंड्स, ओ यहाँ पे दो रहेगा, कितना रहेगा, दो, A L two O three हो जाएगा, ठीक है। और टू एफ ई आपका क्या हो जा रहा है, बाहर हो जा रहा है। तो इस प्रकार से किस प्रकार की अभिक्रिया है, तो कौन सी अभिक्रिया आएगा फ्रेंड्स, विस्थापन कर रहा है ना, तो विस्थापन अभिक्रिया होगी। जब कोई तत्व दूसरे तत्व को विस्थापित कर उसका स्थान ग्रहण कर लेता है फ्रेंड्स, तो वह अभिक्रिया आपका विस्थापन अभिक्रिया होता है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। जहाँ से एल जो है एफ ई को यहाँ से विस्थापित कर उसका स्थान ग्रहण कर ले रहा है, इसलिए विस्थापन अभिक्रिया हो जाता है। चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। दसवां नंबर का है कि जो एफ ई है फोर एच टू ओ से अभिक्रिया करके F E three O four plus four H two बना रहा है, तो समीकरण में जल किसका कार्य कर रहा है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे जल किसका कार्य कर रहा है, यहाँ से देखिए फ्रेंड्स ऑक्सीजन की क्या हो जा रही है, कमी हो जा रही है। यहाँ पे कौन सा अभिक्रिया होता है, ऑक्सीकारक अभिक्रिया होता है, जिसे हम उपचायक अभिक्रिया के नाम से भी जानते हैं। ये आपको पढ़ा चुके हैं, आप इसको जानते होंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे आपका दूसरा नंबर का सवाल चैप्टर है अम्ल क्षारक तथा लवण। आपको रासायनिक अभिक्रिया से जितने भी इंपॉर्टेंट दस क्वेश्चन थे आपको कराए हैं, उन सभी प्रश्नों का आप याद रखिएगा। उसी में से आपके 2024 में होने वाले बोर्ड एग्जाम में प्रश्न आने वाले हैं। अब दूसरा चैप्टर है, इसमें इंपॉर्टेंट सवालों को देखते हैं। क्या है, अम्ल क्षारक तथा लवण। देखिए पहला सवाल क्या है, शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है। फ्रेंड्स आपको बार बार बता रहे थे, जब पढ़ा रहे थे आप लोगों को, तो ये बार बार बताए हैं कि शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है, सात होता है। देखिए फ्रेंड्स ये 2023 के पेपर में आ चुका है। इसके अलावा फ्रेंड्स शुद्ध जल की जगह पे आपको लिख के देता है कि उदासीन का कितना होता है। फ्रेंड्स उदासीन का याद रखिएगा, तो उदासीन का भी पीएच मान कितना होता है, सात ही होता है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स अगला नंबर दूसरा टॉपिक आपका दूसरा प्रश्न है कि नींबू में कौन सा अम्ल पाया जाता है। तो फ्रेंड्स देखिए आप इसको याद रखिएगा, जो नींबू होता है उसमें सिट्रिक अम्ल पाया जाता है। कौन सा अम्ल होता है फ्रेंड्स, सिट्रिक अम्ल। देखिए 2018 के पेपर में यह प्रश्न आ चुका है, इसको भी याद रखिएगा। अगला नंबर का सवाल है तीसरा नंबर का कि सल्फ्यूरिक अम्ल में अम्लीय हाइड्रोजन परमाणु की संख्या कितनी होती है। तो फ्रेंड देखिए पहले सल्फ्यूरिक अम्ल का फार्मूला याद होना चाहिए। देखिए सल्फ्यूरिक अम्ल का फार्मूला होता है H two S O four होता है। इसमें जो अम्लीय हाइड्रोजन की परमाणु की संख्या, तो यहाँ पे हाइड्रोजन देखिए कितना है, दो है ना, तो इसमें हाइड्रोजन के परमाणु की संख्या कितना है, दो है, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, दो। और ये देखिए 2019 के पेपर में यह प्रश्न आ चुका है। अब देखिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं, चौथा नंबर का आपका है कि क्षारक के साथ हल्दी का रंग कैसा होता है। देखिए फ्रेंड्स, जब क्षारक होता है उसमें यदि हल्दी मिला दिया जाए तो उसका रंग हल्दी का कैसा हो जाएगा, तो भूरा लाल हो जाता है। कैसा होता है फ्रेंड्स? भूरा लाल हो जाता है। ये 2019 के पेपर में आ चुका है, इसको भी आप लिख लीजिए, ठीक है। अब देखिए पांचवा नंबर का सवाल देखिए फ्रेंड्स क्या है कि क्षारीय विलयन में पीएच, देखिए यहाँ दो बार पीएच लिख दिए हैं, पीएच का मान कितना होता है, ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर मान होगा पीएच का मान। देखिए फ्रेंड्स, जब आपको बता रहे थे, देखिए इस तरह ग्राफ बना के बताया था कि जैसे ये लाइन है यहाँ पे मान लीजिए सात है, ठीक है, सात जैसे यहाँ पे क्या है जीरो एक दो तीन चार पाँच छः, इस तरह बताए थे आपको ऐसे लिख के, ठीक है। और यहाँ पर सात के बाद आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह और चौदह, इस तरह बनाए थे आपको, ठीक है, बना के बताए थे, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, सा ये जो होता है शुद्ध जल का होता है, ठीक है, शुद्ध जल का पीएच मान होता है जिसे उदासीन की स्थिति बोलते हैं। सात की इधर जब बढ़ते हैं तो क्षारीय हो जाता है, कैसा होता है, क्षारीय होता है। और सात से जब कम होता है तो कैसा हो जाता है, उसका पीएच मान क्या होता है, अम्लीय होता है। यहाँ पूछा क्षारीय का तो क्या होगा, सात से अधिक होगा, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सात से अधिक। ये 2019 के पेपर में आ चुका है। अब देखिए फ्रेंड, छठवां नंबर का सवाल आपका है कि अम्लीय वर्षा के जल का पीएच मान कितना होता है। तो फ्रेंड्स देखिए, आप अम्लीय वर्षा जब आपको बता रहे थे, बता रहे थे कि जब पीएच मान छः पाँच दशमलव छः से कम होता है तो कैसा वर्षा होता है, अम्लीय वर्षा हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए अम्लीय वर्षा का जो पीएच मान होता है कितना होता है, पाँच दशमलव दो, इसको याद रखिएगा, जो ये 2019 के पेपर में ये भी प्रश्न आ चुका है, ठीक है। अब देखिए सातवां नंबर का सवाल इंपॉर्टेंट आपका है कि क्षारीय विलयन में फिनाफ्थलीन सूचक का रंग कैसा होता है। देखिए फ्रेंड, जो फिनाफ्थलीन होता है उसमें क्षारीय विलयन मिलाया जाता है तो उसका रंग कैसा हो जाता है, तो याद रखिएगा लाल हो जाता है। कैसा होगा फ्रेंड्स, क्षारीय विलयन में यानी फिनाफ्थलीन मिलाएंगे तो कैसा रंग हो जाएगा, लाल रंग, जो 2018 के पेपर में यह सवाल आ चुका है। ये अब फ्रेंड्स देखिए आठवां नंबर का सवाल जो आपका है, देखिए आठवां नंबर का सवाल क्या है कि जल की कठोरता हटाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है। तो इस प्रश्न को याद रखिएगा, 2018 के पेपर में आया है कि धावन सोडा को यदि हम जल में मिलाते हैं तो उसकी कठोरता जो होती है दूर हो जाती है। तो फ्रेंड्स देखिए धावन सोडा को किस नाम से जानते हैं, सोडियम कार्बोनेट के नाम से जानते हैं। धावन सोडा किस नाम से जानते हैं, सोडियम कार्बोनेट के नाम से भी जाना जाता है। फिर इसके अलावा देखिए फ्रेंड्स आपका नौवां नंबर का सवाल है कि सल्फर डाइऑक्साइड का जलीय विलयन कैसा होता है। तो फ्रेंड्स देखिए सल्फर डाइऑक्साइड का जलीय विलयन, इसको याद रखिएगा कि देखिए सल्फर डाइऑक्साइड का फार्मूला होता है एस ओ टू, क्या होता है एस ओ टू। इसमें यदि हम जल मिला लेते हैं तो इसका क्या हो जाता है, अम्लीय होता है। क्यों अम्लीय होता है, देखिए फ्रेंड्स ये क्या होता है, H two S O four होता है ना, ये एस ओ फोर, तो सल्फर डाई यहाँ पे हाइड्रोजन जब मिलता है, देखिए इसको पूरा बता देते हैं, देखिए क्या होता है, देखिए यहाँ पे बताते हैं आपको। देखिए यह कहने का मतलब क्या है कि जब सल्फर जो होता है ना फ्रेंड्स, एस ओ टू जो होता है आपका जल से क्रिया करता है, जल में मिलाने पर एच टू ओ से क्रिया करता है तो क्या बनता है, एस H two S O four बन जाता है, ठीक है। देखिए यहाँ से क्या होता है, दो ऑक्सीजन यहाँ से मिलकर ये क्या बना देता है, यानी सल्फर डाइऑक्साइड जल से क्रिया करके H two S O four बनाता है, इसलिए इसका विलयन क्या होता है, अम्लीय हो जाता है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। देखिए फ्रेंड्स दसवां नंबर का है कि कपड़े धोने के साबुन का रासायनिक सूत्र क्या होता है, तो इसको याद रखिएगा N A two C O three dot ten H two होता है, तो इसका 2020 के पेपर में ये सवाल आ चुके हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे दो चैप्टर आपके जितने इंपॉर्टेंट सवाल बहुविकल्पी में बनते हैं और पेपर में आ चुके हैं, वह सभी प्रश्न आपको करा चुके हैं। इसी तरह आपको प्रत्येक चैप्टर का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपको कराएंगे। कुछ समय के बाद अगले चैप्टर का भी आपको बहुविकल्पी प्रश्न मिल जाएगा। इसी तरह वह लीनियर में करा देंगे आपको, जिससे आपको याद करने में सुविधा होगी। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।